नमस्कार, Live Bihar देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं स्नेहा गुप्ता। Bihar Vidhansabha के मानसून सत्र का आज दूसरा दिन है और आज का दिन भी काफ़ी ज़्यादा धमाकेदार रहेगा क्योंकि विपक्ष के पास कई मुद्दे हैं जिसको लेके वो सत्ता पक्ष को घेरते हुए नजर आएगी। लेकिन इसी बीच आपको बताएँ कि आज विधानसभा में पेश होगी anti paper leak bill, जिसमें 10 साल की जेल और एक साल जुर्माने का प्रावधान होगा। स्पेशल स्टेट पर भी हो सकती है बहस। आपको बताएँ कि बिहार को विशेष राज्य के दर्जे को लेकर लगातार मांगे हो रही थी, लेकिन अब ये साफ हो चुका है कि बिहार को स्पेशल पैकेज या विशेष राज्य का दर्जा नहीं मिलेगा। तो इस बार विपक्ष भी हावी होते हुए नजर आएगी। Bihar Vidhansabha के मानसून सत्र के दूसरे दिन सरकार जो है छह विधेयक पेश कर सकती है। इसमें सबसे अहम है anti paper leak bill, जिसे सरकार की तरफ से बिहार लोक परीक्षा विधेयक 2024 नाम दिया गया है। इसमें paper leak करने पर 10 साल की जेल से लेकर 1 करोड़ रुपए जुर्माने का प्रावधान किया जाएगा। इस बिल के मुताबिक अब paper leak को सीरियस क्राइम माना जाएगा। विधानसभा से कानून पास होने के बाद paper leak मामले के आरोपियों पर नॉन बेलेबल धाराएं लगाई जाएंगी। ये नियम राज्य सरकार की तरफ से आयोजित होने वाली सभी परीक्षाओं में लागू होगी। नए नियम के अनुसार अब paper leak मामले की जांच डीएसपी रैंक के अधिकारी से करवाई जाएगी। इसके साथ नए कानून में भी इस बात का प्राविधान किया जाएगा कि मामले की जांच सरकार किसी भी एजेंसी से करवा सकती है। आपको ये भी पता है कि अगर कैंडिडेट जो है वो पकड़ाते हैं paper leak मामले में या पेपर देते समय कोई भी गलत काम करते हुए, तो उनको कितने साल की सज़ा होगी। अगर परीक्षा में गलत तरीके से कैंडिडेट शामिल हो रहे हैं या फिर नियमों का उल्लंघन करते पाए जा रहे हैं तो उन, उनके लिए कम से कम तीन से पाँच साल की सज़ा और दस लाख रुपए का जुर्माना तय किया गया है। सीधे तौर पे इस बार सरकार paper leak मामले को छोड़ने का नाम नहीं ले रही है, क्योंकि जब जब paper leak होता है तो सरकार भी कहीं ना कहीं घेरे में आ जाती है और सरकार पे भी कई सवाल उठते हैं कि आखिरकार paper leak कैसे हो गया, इसमें क्या कुछ होगा ये भी हमने आपको बताया और किस तरीके से सरकार इस बार पूरी तैयारी में जुटी हुई है। आपको ये भी बताएंगे कि इसके अलावा कौन-कौन से जो बिल है उस पर आज बात होगी। इसके अलावा बिहार नगर पालिका विधेयक 2024, बिहार राज्य विश्वविद्यालय सेवा आयोजन विधेयक 2024, बिहार विद्यालय परीक्षा विधेयक 2024, बिहार माल और सेवा कर विधेयक 2024 को सरकार सदन में पेश कर सकती है। इसके बाद इन पर सत्ता पक्ष और विपक्ष के विधायक चर्चा करेंगे। तो दूसरी तरफ विशेष राज्य का दर्जा भी है, जहां पर लगातार सरकार अपनी तरफ से ये कह रही थी कि हम पूरी तरीके से केंद्र सरकार को मना लेंगे कि वो इस बार बिहार को विशेष राज्य का दर्जा दे, लेकिन अब ये साफ हो चुका है कि बिहार को ना विशेष पैकेज मिलेगा ना विशेष राज्य का दर्जा। तो अब विपक्ष कितना हमलावर होगा ये भी देखना लाजमी रहेगा। बने रहिए हमारे साथ, तब तक के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।